हेलो दोस्तों, मैथ क्लासेज में आपका स्वागत है। आज आपका हिंदी ग्रामर होने जा रहा है, जिसमें तीन है वर्णों का उच्चारण स्थान, संज्ञा और वचन के बारे में आपसे पूछा जाएगा। इसका आप लोग आशा करते हैं कि सही सही जवाब देंगे। चलिए इसी के साथ हम शुरू करते हैं आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपका है, हिंदी व्याकरण में स्वर्ण वर्ण कितने होते हैं? तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, इसे हम लोग सभी लोग जानते हैं कि हिंदी वर्णमाला में, हिंदी वर्णमाला में स्वर्ण वर्ण की संख्या ग्यारह होते हैं। कितने होते हैं? ग्यारह होते हैं। तो इसका राइट आंसर का हो जाएगा। दूसरा नंबर में है, पा का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आपका राइट आंसर गा होगा, ओट। तीन नंबर में है, का का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आपका राइट आंसर होगा खा, कंठ है। चार नंबर है, चा का उच्चारण स्थान क्या होगा? तो इसका आपका राइट आंसर है चार नंबर का, इसका का होगा तालु है। चा का उच्चारण स्थान तालु। और पाँच नंबर में है, खा का उच्चारण स्थान क्या है? तो इसका आपका राइट आंसर पाँच नंबर का होगा खा, कंठ होता है। छः नंबर में है, खा का उच्चारण स्थान क्या है? तो छः का आपका राइट आंसर होगा खा, इसका भी कंठ होगा। इसे share जरूर करें। सात नंबर में आपका है, हा का उच्चारण स्थान क्या है? तो सात का भी आपका राइट आंसर खा होगा, कंठ होता है। आठ नंबर में है, हिंदी भाषा के किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी भाषा को हम लोग जानते हैं का, इसका राइट आंसर होगा देवनागरी लिपि। नौ नंबर में दे रखा है, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? तो वर्णों के समूह को हम लोग इसका वर्णमाला कहते हैं। तो इसका राइट आंसर गा होगा, नौ का गा वर्णमाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका दस नंबर। तो सबसे पहले इसे आ, जो आप नए व्यूअर होंगे उसे subscribe करना ना भूलें और इसे like share ज़रूर करें। के लिए आगे दस नंबर का अब हम देखते हैं कि राजा दशरथ कौन सी संज्ञा है। तो राजा दशरथ जो है ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो इसका दस का आंसर राइट होगा गा। ग्यारह नंबर में है, सफल का भाववाचक संज्ञा क्या होगा? तो ग्यारह का आपका राइट आंसर होगा खास आस, ये सफलता होगा। क्या हो जाएगा? सफलता। सफल का भाववाचक संख्या सफलता होगा गा। बारह नंबर में दे रखा है, केजरीवाल को सफलता मिली, वाक्य में सफलता कौन सी संज्ञा है? तो बारह का आपका राइट आंसर होगा खा, भाववाचक संज्ञा है।
तेरह नंबर में है राष्ट्र का भाववाचक संज्ञा क्या होगा? तो तेरह का राष्ट्र का भाववाचक संज्ञा होगा का, राष्ट्रीय, राष्ट्र का हो जाएगा राष्ट्रीय। चौदह नंबर में है मेरी व्याकुलता पर दया करो, इस वाक्य में भाववाचक संज्ञा चुने, अर्थात इसमें भाववाचक संज्ञा क्या है? तो चौदह का आपका राइट आंसर हो जाएगा खा, व्याकुलता। क्या होगा? व्याकुलता। पंद्रह नंबर आपका क्वेश्चन दे रखा है शराब संज्ञा है, तो शराब जो है ये संज्ञा द्रव्यवाचक है, तो ये पंद्रह नंबर का आपका गा हो जाएगा। पंद्रह का राइट आंसर गा द्रव्यवाचक होगा। घी संज्ञा है, तो घी कौन सा संज्ञा है? तो घी आपका जो है ये सोलह का आपका राइट आंसर ये भी आपका गा होगा, द्रव्यवाचक संज्ञा होगा। और सत्रह नंबर में वचन के कितने भेद हैं? तो हम लोग जानते हैं वचन के, तो आप लोग बहुत सारा जानते हैं, लेकिन वचन के कितने भेद हैं? वचन के मुख्यतः दो भेद हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सत्रह का का हो जाएगा। अट्ठारह नंबर में है निम्न में कौन बहुवचन है? चलिए बहुवचन भी आप बहुत जानते हैं, तो बहुवचन आपका निम्न में से गा होगा, लताएं, अट्ठारह का गा। उन्नीस नंबर है, तो दोस्तों इसे आप लोग लाइक share subscribe करना ना भूलें। उन्नीस नंबर में है नारंगी का बहुवचन, तो नारंगी का बहुवचन आपका इसका राइट आंसर का होगा, नारंगिया। और लास्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, आसमान में चिड़िया उड़ रही है, बहुवचन बताएं कि आसमान में चिड़िया उड़ रही है, इनमें से बहुवचन कौन है? तो इसका आपका राइट आंसर होगा खा, चिड़िया, चिड़िया इनमें बहुवचन है। चलिए धन्यवाद, नेक्स्ट मिलते हैं।